Hello everyone, welcome to CORELEARNING। तो अभी तक हम लोग Delhi sultanate का तीन डायनेस्टी देख चुके हैं। आज दो बचा हुआ था जो लास्ट का वो करेंगे। एक था सैयद डायनेस्टी, एक थी लोधी डायनेस्टी। तो सैयद डायनेस्टी के जो फाउंडर होते हैं वो खीर खां होते हैं। ये खीर खान वही होते हैं जो फिरोज शाह तुगलक के टाइम पे जब तैमूर इन पे इन्वेट कर देता है, तो जब तैमूर वापस जा रहा होता है तो खीर खां को पंजाब का गवर्नर बना के जाता है वापस। तो वहाँ से तैमूर तो वहाँ से निकल जाता है, लेकिन तैमूर क्या करता है 1404 में चाइना पे आक्रमण कर देता है और वहाँ वो मर जाता है। तो तैमूर खान तो वहाँ मर गया, खीर खां यहाँ रह गया पंजाब में। उसके बाद खीर खां क्या करता है, दिल्ली की तरफ बढ़ता है और दिल्ली को कैप्चर कर लेता है। फिरोज शाह तुगलक को हराता है और दिल्ली को कैप्चर कर लेता है। तो वहाँ से फिर शुरू होता है सैयद डायनेस्टी। ठीक है, तो अब देखते हैं इसमें क्या क्या है सैयद डायनेस्टी में। खीर खान का शासन चलता है 1414 से लेके 1421 एडी तक। कैप्चर, दिल्ली को कैप्चर कर लेता है और सुल्तान अपने आप को घोषित कर देता है। तो खिजिर खान जो होता है वो सैयद डायनेस्टी का पहला राजा होता है जो दिल्ली पे रूल करता है। उसके बाद सात साल के अंदर इसकी डायनेस्टी खत्म हो जाती है। 1414 से शुरू होती है और 1421 पे ख़त्म, जो कि सात साल का बस टेन्योर रहता है। तो 1421 पे इसकी मृत्यु हो जाती है। सैयद डायनेस्टी सबसे छोटा चलने वाला डायनेस्टी है, Delhi sultanate का सबसे छोटा चलने वाला डायनेस्टी सैयद डायनेस्टी ही है। ठीक है, उसके बाद आते हैं मुबारक शाह। मुबारक शाह कौन होता है? खिजिर खान के बेटे होते हैं। खिजिर खान के बेटे होते हैं। और मुबारक शाह पहला ऐसा राजा होता है मुसलमानों का Delhi sultanate में जो कि हिंदू नोबल्स को भी अपने कोर्ट में अपॉइंट करता था। ठीक है, मुबारकबाद जो सिटी जमुना नदी किनारे इसको इसने ही बनवाया था। लेकिन इसमें क्या होता था कि इसके जो नोबल्स थे वो आपस में लड़ते थे, कुछ इससे संतुष्ट थे, कुछ इससे संतुष्ट नहीं थे। तो जो इनसे संतुष्ट नहीं थे मुबारक शाह से, उनमें से ही किसी ने इसकी हत्या कर दी थी। उसके बाद मुबारक शाह का भी शासनकाल 1434 में ख़त्म हो जाता है। फिर आते हैं महमूद शाह, जो कि ज़्यादा दिन तक सर्वाइव नहीं कर पाते। इनके आपस में नोबल्स की लड़ाई चल रही होती है, जिसकी वजह से इनको गद्दी छोड़ना पड़ जाता है। उसके बाद आता है आलम शाह। आलम शाह का भी शासनकाल चलता है 1443 से 1451 तक, और इनको गद्दी से हटाने वाला होता है बहलोल लोधी, जो कि इनका खुद का गवर्नर होता है। बाद में इनको बदायूं भेज दिया जाता है और बदायूं में 1478 में इनकी मौत हो जाती है। ठीक है, तो यहाँ तक था अपना सैयद डायनेस्टी। अब बात करते हैं लोधी डायनेस्टी की, जो कि Delhi sultanate का आखिरी डायनेस्टी है। ठीक है, ये चलने वाला कब से कब तक का पीरियड है? 1451 से 1526 तक चलने वाला पीरियड है, जिसके फाउंडर होते हैं बहलोल लोधी, और इनकी मृत्यु हो जाती है 1489 तक। ज़्यादा कुछ खास नहीं इनके बारे में जानने के लिए, बस ऐसा कहा जाता था कि इनको कभी भी गद्दी पे बैठा हुआ नहीं पाया गया था। इनको जब भी देखा गया था तो ये नॉवेल्स के साथ कारपेट पे बैठे हुए ही मिलते थे, क्योंकि ये अपनी छवि एक डाउन टू अर्थ राजा की तरह बनाना चाहते थे कि बहुत ज़मीन से जुड़े हुए और लोगों से जुड़े हुए राजा अपने आप को ही दिखाना चाहते थे। ठीक है, उसके बाद आते हैं सिकंदर लोधी, जो कि बहलोल लोधी का बेटा होता है।
बहलोल लोधी के बेटे होते हैं। और इन्होंने अपनी राजधानी को दिल्ली से शिफ्ट कर लिया था आगरा की तरफ। दिल्ली से अपनी राजधानी को कहाँ शिफ्ट किया था? आगरा, ठीक है। इसने क्या करवाया था, एक मंदिर है ज्वालामुखी टेम्पल, ठीक है, ज्वालामुखी जो टेम्पल है और आगरा का, ये सॉरी मथुरा का जो ये वाला टेम्पल है जिसमें अभी विवाद चल रहा है मथुरा का, इन दोनों को इसने ही तोड़वाया था, सिकंदर लोधी ने ही तोड़वाया था। और ज्वालामुखी जो टेम्पल है वो कहाँ पर है? नागरकोट में है, ठीक है। तो मथुरा का टेम्पल और ज्वालामुखी जो टेम्पल है नागरकोट का, इसको इसने ही तोड़वाया था। उसके बाद ये क्या करता था, बहुत सारे हिंदुओं पे बहुत सारे रेस्ट्रिक्शन लगवा रखे थे इसने, ठीक है। पहले तो हिंदू मंदिर को तोड़वाए, हिंदू पे रेस्ट्रिक्शन लगवाए। उसके बाद इसने एक रचना की थी, एक पोएम की रचना की थी, इसका नाम था गुलरुखी, गुलरुखी, ठीक है, गुलरुखी। उसके बाद आता है इब्राहिम लोधी, जिसका शासनकाल चलता है वन फाइव वन सेवन से लेकर वन फाइव टू सिक्स तक। तो ये कौन होता है? लास्ट राजा होता है लोधी डायनेस्टी का, आखिरी राजा लोधी डायनेस्टी का होता है। सिकंदर का बेटा होता है ये, ठीक है। सिकंदर का बेटा कौन? इब्राहिम लोधी होता है। और इसको क्या, इसके टाइम पे क्या होता है, एक दौलत खान गवर्नर होता है, दौलत खान लोधी पंजाब का गवर्नर होता है, जो बाबर को इनवाइट करता है इब्राहिम लोधी को हराने के लिए। फिर बाबर इसके इनवाइटेशन को एक्सेप्ट कर लेता है और यहाँ आता है। तब शुरू होता है फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत, जो कि वन फाइव टू सिक्स में होता है, first battle of Panipat. Ibrahim Lodi वहाँ मर जाते हैं और वहीं दिल्ली शासन खत्म हो जाता है। उसके बाद शुरू होता है मुगल शासन। तो मुगल शासन हम बाद में देखेंगे जब हमारा टॉपिक आएगा वो वाला। तो आज हमारा Delhi sultanate खत्म हो गया। अब हम लोग कल नेक्स्ट टॉपिक शुरू करेंगे history का, उसके बाद मॉडर्न इंडिया शुरू हो जाएगा, ठीक है, मॉडर्न history शुरू हो जाएगा उसके बाद। तो बाकी अब कल देखते हैं। Okay, thank you.